कौन बेनिफिट हो रहा है MODI जी? इसमें ना तो किसान बेनिफिट हो रहा है, ना फाइनल कंज्यूमर बेनिफिट हो रहा है। या तो आप बेनिफिटेड हो रहे हो या होलसेलर्स बेनिफिट हो रहे हैं और आप मुख दर्शक बन के बैठे हो। आंकड़ों की बात आंकड़ों से करूंगा और आंकड़ों को ही डिफ्यूज करूंगा और सारे आंकड़े भारत सरकार के हैं। तो क्या हो रहा है, सूट बूट की सरकार या तो खुद बेनिफिट हो रही है, सरकार और सरकार के ढोल बजाने वाले महंगाई की दर का एक गलत और झूठा ढोल बजा रहे हैं। आज उस ढोल की पोल खोलने में आपके सामने आया हूं। साथियों, पिछले तीन चार दिन से सरकार और सरकार के ढोल बजाने वाले महंगाई की दर का एक गलत और झूठा ढोल बजा रहे हैं। आज उस ढोल की पोल खोलने में आपके सामने आया हूं। पिछले तीन चार दिन से ये बताया जा रहा है कि देश में डब्ल्यूपीआई, जिसको होलसेल प्राइस इंडेक्स कहते हैं, वो नेगेटिव हो गया, सीपीआई भी थोड़ा कम हो गया, तो महंगाई से देश को राहत मिल गई। ये बड़े-बड़े अक्षरों में ढोल बजाया जा रहा है और कई जगह उस ढोल को बड़े-बड़े अक्षरों में लिखा भी जा रहा है। आज मैं उसी आंकड़ों की ढोल की पोल खोलने आपके सामने आया हूं। नेगेटिव होलसेल प्राइस इंडेक्स कुछ एसेंशियल कमोडिटीज में हुआ, पर मैं आपसे पूछता हूं, क्या एक भी एसेंशियल कमोडिटी की कीमत में कोई कमी आई? आंकड़े छोड़ दीजिए, आंकड़ों की बात अभी करूंगा पांच मिनट बाद। वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, ऑयल्स, सीरियल्स, इसमें डब्ल्यूपीआई या तो नेगेटिव आया और नेगेटिव भी छोटा मोटा नहीं, डबल डिजिट नेगेटिव। पर क्या सब्जियों के दाम आपको कम होते दिखे या देश में किसी और व्यक्ति को कम होते दिखे? क्या अनाज के दाम किसी को कम होते दिखे? पेट्रोल नेगेटिव डब्ल्यूपीआई में था, क्या पेट्रोल और एलपीजी जिसका कि नेगेटिव डब्ल्यूपीआई है, क्या पेट्रोल और डी, डीजल और एलपीजी का दाम एक पैसा भी किसी ने कम होता हुआ देखा? आंकड़ों की बात आंकड़ों से करूंगा और आंकड़ों को ही डिफ्यूज करूंगा और सारे आंकड़े भारत सरकार के हैं। तो क्या हो रहा है, सूट बूट की सरकार या तो खुद बेनिफिट हो रही है या अपने कुछ मित्रों को बेनिफिटेड कर रही है, होलसेलर्स को, अंतिम कंज्यूमर को कोई फायदा नहीं मिल रहा। मैं बात की शुरू करूं आगे, उससे पहले आपको डब्ल्यूपीआई और सीपीआई का मौलिक अंतर बता देता हूं। WPI wholesale price index, retail जो रिटेलर कंज्यूमर को जो चीज बेचता है उससे पहले जो भी प्राइस में डिफरेंस आता है वो डब्ल्यूपीआई में कैप्चर होता है। जैसे कोई प्रोड्यूसर किसी होलसेलर को बेचेगा वो डब्ल्यूपीआई में आएगा, पर अगर दुकानदार आपको या मुझे बेचेगा वो सीपीआई में आएगा। तो अब हो क्या रहा है देश में, मई 2023 में आंकड़ा आया कि WPI minus three point four eight percent है और CPI plus four point two five percent है। मतलब डब्ल्यूपीआई लगभग माइनस साढ़े तीन प्रतिशत और सीपीआई पॉजिटिव सवा चार प्रतिशत। और मैं कुछ आ, कुछ जरूरी वस्तुओं के डब्ल्यूपीआई रखता हूं आपके सामने। सब्जियों में माइनस बीस पॉइंट एक प्रतिशत, आलू माइनस अट्ठारह पॉइंट सात प्रतिशत, ऑयल सीड्स जिससे कि ईटेबल ऑयल बनता है उसमें माइनस पंद्रह पॉइंट छह प्रतिशत, vegetable and vegetable oils and fats जिसको हम घी कहते हैं वो माइनस उनतीस पॉइंट पांच प्रतिशत। ये डब्ल्यूपीआई मतलब जो प्रोड्यूसर है उसके वहां से दाम कम हो रहे हैं और यही सारी चीजें सीपीआई है फूड एंड बेवरेजेस का, वो है तीन पॉइंट दो नौ प्रतिशत। अर्थात अगर मैं किसान हूं तो मैं जो फसल पैदा कर रहा हूं, सब्जियां उत्पादित कर रहा हूं या ऑयल सीड्स का उत्पादन कर रहा हूं, मेरे लिए दाम घट रहे हैं और मैं ही वो किसान अपने परिवार के कंजम्पशन के लिए वो चीज बाजार से लेने जाता हूं तो दाम बढ़ जाते हैं। तो कौन बेनिफिट हो रहा है MODI जी? इसमें ना तो किसान बेनिफिट हो रहा है ना फाइनल कंज्यूमर बेनिफिट हो रहा है। या तो आप बेनिफिटेड हो रहे हो या होलसेलर्स बेनिफिट हो रहे हैं और आप मूक दर्शक बन के बैठे हो और आपके ढोल बजाने वाले ढोल बजा रहे हैं। दूसरा, पेट्रोल की बात करते हैं। क्रूड पेट्रोलियम का डब्ल्यूपीआई और सारे सरकारी आंकड़े हैं, जो कच्चा तेल है उसका डब्ल्यूपीआई मई 2023 में माइनस सत्ताईस प्रतिशत रहा, मतलब सत्ताईस प्रतिशत कम हुआ मई 2023 में मई 2022 के मुकाबले। एलपीजी माइनस चौबीस पॉइंट तीन प्रतिशत, मतलब एलपीजी के दाम लगभग साढ़े चौबीस प्रतिशत मई 2023 में मई 2022 की तुलना में गिरे।
पेट्रोल माइनस नौ पॉइंट चार प्रतिशत, हाई स्पीड डीजल माइनस सत्रह प्रतिशत। और वहीं सीपीआई कहता है फ्यूल एंड लाइट में plus four point six four percent की वृद्धि हुई। मतलब कच्चा तेल सरकार खुद मान रही है, ये मेरा आंकड़ा नहीं है, ये जो सरकार ने प्रेस रिलीज जारी करी चौदह जून को उसका आंकड़ा है, <coughs> जिसके बाद ढोल बजाए गए। उस आंकड़े के अनुसार एलपीजी में 24.3 प्रतिशत की कमी हुई मई 2023 में मई 2022 की तुलना में। <coughs> उसके अनुसार पेट्रोलियम में 27 प्रतिशत की कच्चे तेल की कमी हुई, पर हमको क्या एक पैसा भी पेट्रोल डीजल एलपीजी सस्ती हुई? एक पैसा भी। वहां पे 27 प्रतिशत की कमी एलपीजी में, 24 प्रतिशत की कमी एलपीजी, साढ़े चौबीस की कमी एलपीजी में, 27 की कमी कच्चे तेल में, 9.4 की कमी पेट्रोल में, सत्रह पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत की कमी एचएसडी में। और फायदा क्या कंज्यूमर को मिला? और मैं नहीं कह रहा, सरकार भी कह रही है कि कुछ नहीं मिला, उल्टा दाम बढ़ रहे हैं। फिर आग, आगे चलते हैं साहब, टेक्सटाइल और वियरिंग अपैरल्स, और ये वो कपड़े हैं जो आप और मैं पहनते हैं, वो वाले कपड़े नहीं जिसमें MODI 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 लिखा हुआ, वो वाले वो वाला जैकेट भी नहीं, वो वाले कपड़े जो कॉमन आम जो साधारण व्यक्ति पहन रहे हैं। टेक्सटाइल की कीमतों में डब्ल्यूपीआई में मई 2023 में माइनस आठ पॉइंट दो आठ प्रतिशत, अर्थात लगभग सवा आठ प्रतिशत की कमी होती है। वियरिंग अपैरल में मात्र 1.7 प्रतिशत की बढ़ोतरी है। और अगर हम सीपीआई देखें उसका, तो क्लोथिंग एंड फुटवेयर में साढ़े छह प्रतिशत से ज्यादा, एग्जैक्टली बताऊं तो 6.64 परसेंट की बढ़ोतरी होती है। मतलब प्रोड्यूसर सस्ते में होलसेलर को माल बेच रहा है, पर वही माल रिटेलर हमको सस्ते में नहीं बेच रहा है, उल्टे भाव बढ़ा के बेच रहा है। तो फायदा किसका हो रहा है इस प्रोसेस में कि कौन पैसा कमा रहा है? प्रोड्यूसर कच्चा तेल का जो जो एक्सपोर्टर है वो कच्चा तेल भारत सरकार को सस्ते में दे रहा है। एलपीजी का जो प्रोड्यूसर है वो भारत सरकार की जो पीएसयूज है उनको गैस सस्ते में दे रहा है। टेक्स्ट टेक्सटाइल में साढ़े सवा आठ प्रतिशत की कमी हुई है प्रोड्यूसर से लेके होलसेलर तक, पर वही टेक्सटाइल का प्रोडक्ट हमको साढ़े छह प्रतिशत से ज्यादा में मिल रहा है। एग्जैक्टली बताऊं तो 6.64 परसेंट। और ढोल बजाने वाले कह रहे हैं साहब महंगाई कंट्रोल में आ गई। ये कैसा कंट्रोल है?
इस बाबत हमारे चार स्पेसिफिक सवाल है, फोर वेरी स्पेसिफिक क्वेश्चन। और ये जो मैंने टेबल बनाई है, ये टेबल मैं आप सबके सामने आपको दूंगा। ये डब्ल्यूपीआई का आंकड़ा है इस टेबल में, ये सीपीआई का आंकड़ा है इस टेबल में, और दोनों आंकड़े मई 2023 के आंकड़े हैं जो भारत सरकार ने प्रेस रिलीज में 14 जून को जारी किए हैं। अब इस बाबत हमारे चार स्पेसिफिक सवाल हैं। पहला, MODI जी, जब होलसेल मार्केट में कीमतें कम हो रही है तो 140 करोड़ देशवासियों ने ऐसा क्या गुनाह कर दिया आपको वोट देके कि आप उनको उस चीज का बेनिफिट नहीं दे रहे? तो होलसेल प्राइसेस, मान लो इस बॉटल का प्रोड्यूसर मैं हूं, होलसेल प्राइस में मार्केट में इस बोतल की कीमत कम हो रही है और मुझे ये बोतल महंगे भाव में मिल रही है, पानी की बोतल, तो इसमें इसमें डबल प्रॉब्लम में कौन आया? मैं आया। और डबल प्रॉफिट कौन कमा रहा है? होलसेलर कमा रहा है। कई जगह होलसेलर भारत सरकार है, वो कमा रही है। दूसरी बात, जब सब्जी, आलू और ऑयल सीड्स के भावों में होलसेल मार्केट में 20.12 प्रतिशत, 18.7 प्रतिशत और 15.6 प्रतिशत की कमी हुई, तो MODI जी, वही किसान अगर वो सब्जी, वो ऑयल सीड से बना हुआ तेल, उस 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 आ, आलू को अपने परिवार के कंजम्पशन के लिए खरीदता है तो वो लगभग सवा तीन प्रतिशत ज्यादा क्यों देता है? महंगाई 3.29 परसेंट क्यों है? क्या ये विधि है MODI जी किसानों की आय दोगुनी करने की, कि किसानों से उनकी प्रोडक्ट सस्ते में खरीदो, होलसेलर्स उस प्रोडक्ट को रखें और रिटेलर्स वो प्रोडक्ट अंतिम कंज्यूमर्स को मैं तीन पॉइंट दो नौ प्रतिशत के महंगे भाव में बेचे? तो क्या ये विधि है? <coughs> इससे तो किसान की आय दुगनी नहीं आधी रह जाएगी, क्योंकि उसका प्रोडक्ट सस्ते में खरीदा जा रहा है और वही प्रोडक्ट वो सेल्फ कंजम्पशन के लिए प्रयोग कर रहा है, तो वो उसके लिए उसको ज्यादा पैसा देना पड़ रहा है। तीसरा सवाल, जब क्रूड पेट्रोलियम और एलपीजी के होलसेल में भाव 27 प्रतिशत और 24.3 प्रतिशत गिरे, ये मैं नहीं कह रहा, भारत सरकार का आंकड़ा है, तो एक पैसे का भी दाम में एलपीजी, डीजल और पेट्रोल में कमी हमारे लिए क्यों नहीं हुई?
तो वही कहावत हो गई कि मीठा मीठा गप गप, कड़वा कड़वा थू थू। जो मीठा मीठा वहां से कमी हो रही है वो मेरा, और हम, हमको अगर उसका बेनिफिट चाहिए तो आपको और हमको कुछ नहीं मिलेगा। चौथा सवाल, ये सूट बूट की सरकार मूक दर्शक बनी हुई क्यों बैठी है जब होलसेल प्राइस इंडेक्स नेगेटिव में है? और मैंने आपको उन कमोडिटीज का भी विवरण दिया जो आपके, मेरे, हम जैसे करोड़ों साधारण भारतवासियों, देशवासियों के प्रयोग में लाई जाती है। उन वस्तुओं के दाम अगर होलसेल मार्केट में कम हो रहे हैं और रिटेल मार्केट में उन्हीं वस्तुओं के दाम बढ़ते हैं, और MODI सरकार हाथ पे हाथ धरी हुई मूक दर्शक बनी हुई बैठी है, ऐसी क्या बाध्यता है आपकी? ऐसा आपके ऊपर किसका कंपल्शन है? ये ऑयल सीड्स के दाम कम हो रहे हैं और हमारे लिए ऑयल कच जो खाने का तेल है उसके दाम कम नहीं हो रहे, कौन बेनिफिटेड हो रहा है? आपको और मुझे पता है कि देश में ऑयल का मार्केट कौन रेगुलेट और कंट्रोल कर रहा है। ये उनमें से हम दो और हमारे दो में से एक आदमी है, और MODI जी मूक दर्शक बन के बैठे हैं। कच्चे तेल की कीमत 27% की कमी हो जाती है, हमारे लिए पेट्रोल और डीजल एक पैसा भी कम क्यों नहीं होता है? एलपीजी में चौबीस प्रतिशत, चौबीस पॉइंट तीन प्रतिशत की कमी हो जाती है, हमारे लिए गैस सिलेंडर एक पैसा भी कम हमारे लिए उस सिलेंडर के भाव क्यों नहीं होते हैं? इन सवालों का जवाब उन ढोल बजाने वालों को भी और MODI जी को भी। वित्त मंत्री जी से मैं कुछ नहीं पूछूंगा। वित्त मंत्री जी कह दे कि भाई मेरे नहीं, मुझे नहीं पता, क्योंकि मैं तो सब्जियां खाती नहीं, मैं दाल और चावल खाती हूँ, तो मैं उनसे मैं कुछ नहीं पूछूंगा। पर MODI जी, आप तक हमारी आवाज आ रही है तो आ, जा रही है तो आप पूछ, आप हमें बताइए कि ऐसे क्या बाध्यता है कि जब डब्ल्यूपीआई नेगेटिव में चले गया देश में, तब भी जो एसेंशियल कमोडिटी और एसेंशियल कमोडिटी के भाव होलसेल मार्केट में नेगेटिव में गिर रहे हैं, और एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट नहीं, पच्चीस परसेंट, सत्ताईस परसेंट, बीस परसेंट, उस समय हमारे लिए भाव एक पैसे भी कम क्यों नहीं हुआ, इसका जवाब दीजिए। आंकड़ों का जवाब आंकड़ों से दीजिए, और देशवासियों का सवाल कि जब डब्ल्यूपीआई गिर रहा है तो मेरे लिए सब्जी के दाम, कच्चे खाने के तेल के दाम, पेट्रोल डीजल के दाम, वस्त्रों के दाम, एपेरल्स के दाम मेरे लिए क्यों नहीं गिर रहे हैं, इसका जवाब दीजिए। Before I take questions from you, I will brief you in English in short. Negative wholesale price index in essential commodities, but still prices for consumers are increasing. Who is getting benefited by all these things? Suit boot ki sarkar is either benefiting themselves or wholesalers, but not the final consumers.
India's wholesale inflation in May 2023 fell to minus 3.48% year on year from minus 0.92% in April 2023. In April also WPI was negative. In May it had further increased. As per Modi government, this was primarily because of fall in prices of mineral oils, basic metals, food products, textile, crude petroleum and natural gas and chemicals. But I am asking you, is any of these commodities, are their prices in retail market had been reduced by even a single one paisa? Retail inf- inflation measured by Consumer Price Index is at 4.25% in May 23, according to the latest data from the Ministry of Statistics and Program Implementation. Inflation data on the wholesale price index is calculated by measuring a change in overall prices of goods before selling it at retail prices. In contrast, the Consumer Price Index or CPI measures the changes in the price level of a basket of consumer goods and services bought by final consumer. So this is the basic difference between WPI and CPI. WPI is the inflation when the product is sold by from the producer to the wholesaler, and CPI is the inflation when the product is sold by the retailer to consumer. Now, I had made a list of items in which WPI had fallen by more than 10% and I had written their corresponding CPI data for the month of May 2023. As per this list, vegetable prices were reduced in the wholesale market by 20%, potato prices by 18%, oil seed prices by 15.6%, vegetable oils and fats reduced in wholesale market by 29.5%. But in the retail market, the food and beverages inflation is plus 3.29%. मतलब किसान सस्ते में बेच रहा है और वही किसान जब उपभोक्ता बनता है तो वो महंगे में खरीद रहा है और हम महंगे में खरीद रहे हैं। तो बिचौलिए बीच का माल खा रहे हैं और MODI जी शांति धारण करके मूक दर्शक बन के बैठे हैं। Second, crude petroleum prices in the wholesale market reduced by 27%, LPG prices reduced by 24%, petrol prices reduced by 9.4% and high-speed diesel price by 17.03% in wholesale market. But the same retail inflation of fuel and light is 4.64%. Means Government of India is purchasing crude oil at a lower price.
In May 2023 in comparison to May 2022, and the price difference is not 1%, 5%. The price difference in crude petrol is 27.01%, and we are buying all those products. There is an inflation of positive number of three, 4.64% for us. Third, textile and wearing apparel in wholesale market in May 2023, the textile prices were reduced by 8.28% and wearing apparel price had increased just by 1.77%, whereas the consumer price inflation in clothing and footwear is 6.64%. In this regard, we have four very specific questions or demands from the MODI government. When prices of most essential commodities are falling in the wholesale market, why are the benefits of falling prices not transferred to final consumer? जब होलसेल में कीमतें गिर रही है तो 140 करोड़ देशवासियों को वही माल महँगे भाव में क्यों मिल रहा है? और ये आंकड़ा भारत सरकार का है। दूसरा, when WPI numbers for May 2023 for vegetable, potato and oil seeds are minus 20.1%, minus 18.7% and minus 15.6% respectively. And the, when the same product was purchased by farmer for self-consumption, the CPI on food and beverages is plus 3.29%. So farmers are selling their products at lower price and buying the self, the same product for self-consumption at higher price. MODI ji, is this the method for doubling the farmer's income? Question number 3. When on May 23, WPI for crude petrol and LPG had a contraction of minus 27% and minus 24.3% respectively, why in retail market of LPG, petrol and diesel not reduce the, go-, the price and the government enjoyed the entire benefit of this contraction? What is the reason? Fourth and the last question. Why suit boot ki sarkar is just acting as a mere spectator and keeping silent when wholesalers and the government is benefited from falling prices of the majority of essential commodity and final consumers are not getting any benefit? Uh, we want concrete answers from the MODI government, Prime Minister Saab, about our four specific questions. And the questions are based on the data which was published on 14th June by the Ministry of Statistics and Program Implementation, Government of India. So WPI negative, CPI positive, eh, who is benefited? Either government, when there is a government is the wholesaler, or Some friends of the government who are controlling the market for that wholesale. So this is all about this press conference.